Hello friend and welcome to my YouTube channel Sweet Moment. I am here with a new part of Tame the Untamed. Guys last video में मैंने आपको बताया था कि जब वांगजी विंग को बताता है कि उसकी स्टेप सिस्टर ने सुसाइड कर लिया है तो विंग ये सुनकर अनकॉन्शियस हो जाता है। तो अगर आपने टेम द अनटेम्ड का part-6 नहीं देखा है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो please subscribe the channel and like this video. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमारा cute and naughty Wing suicide करने की कोशिश करने वाला है और वो वांगजी को अपनी लाइफ का सबसे बड़ा डार्क सीक्रेट बताने वाला है। तो फ्रेंड्स, ऐसा क्या हुआ कि विंग ने सुसाइड करने की कोशिश की और विंग का सीक्रेट जानने के बाद वांगजी का क्या रिएक्शन होगा, ये जानने के लिए वीडियो पूरी एंड तक देखें। तो आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। विंग अपने मन में सोचता है कि मुझे पता है मेरे मदर की डेथ के बाद से सब कुछ चेंज हो गया, बट मम्मा हमेशा कहती थी कि हमें बुरे के साथ कभी भी बुरा नहीं बनना चाहिए और हमेशा उनके साथ अच्छा बिहेव करना चाहिए। एक दिन उन्हें ज़रूर समझ आ जाएगा कि वो जो कर रहे हैं वो गलत है और फिर वो अपनी मिस्टेक को सही करके तुम्हारे साथ अच्छा बिहेव करेंगे। मदर की डेथ के पहले हम सब लोग एक साथ खेलते थे। अब भले ही वो सब लोग मुझसे नफरत करते हैं, पर मैंने उन्हें कभी भी मिसट्रीट नहीं किया। लोग मुझे स्टूपिड समझते हैं, पर मैं उन लोगों से रिवेंज लेना नहीं चाहता। उन लोगों ने कभी भी मेरे साथ अच्छा बिहेव नहीं किया, इसलिए अब मुझे बहुत हर्ट होता है और मुझे अपनी मदर के वर्ड्स पर भी डाउट होने लगा था, पर मैंने कभी भी उनके वर्ड्स की डिसरिस्पेक्ट नहीं की और उनके अगेंस्ट नहीं गया। सच बताऊं तो जब मैंने ये सुना कि मेरी सिस्टर ने सुसाइड कर लिया है तो मैं अनकॉन्शियस हो गया था, बट होश में आने के बाद मुझे थोड़ा सा रिलीफ और हैप्पीनेस फील हुई। मुझे पता है कि ये बुरी बात है, मुझे एक्साइटेड नहीं होना चाहिए था। रोज़ मेरी सिस्टर है। विंग कहता है कि मदर मुझे माफ़ कर दो, आपका सन फेल हो गया। रोज़ की डेथ से मुझे बहुत हर्ट हुआ, पर सेम टाइम पर मैं हैप्पी भी हूँ। तभी विंग को कोई बैग से हक कर लेता है। वांगजी कहता है कि सैड मत हो और मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम मुझसे नाराज़ नहीं होगे जो अब मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ और मैं तुमसे कोई भी सीक्रेट नहीं रखना चाहता। विंग वांगजी की बातों से बहुत ज़्यादा खुश हो गया था। जब से विंग इस घर में आया था, वांगजी उससे हमेशा अच्छा बिहेव करता था और उसने अपने पास से रिलेटेड सारी बातें भी विंग को बता दी थी। उसने विंग को ये भी बताया था कि उसे पॉइजन देने के पीछे कौन था। ये सारी बातें सुनने के बाद विंग को उस इंसान पर बहुत गुस्सा आया था जिसने वांगजी को पॉइजन दिया था। उसे बिलीव नहीं हो रहा था कि वांगजी का कोई फैमिली मेम्बर उसके साथ ऐसा कैसे कर सकता है। विंग कहता है कि तुम मुझसे हमेशा इतना अच्छा बिहेव क्यों करते हो अगर तुम्हें किसी दिन ये पता चले कि मेरे साथ कुछ बहुत ही बुरा और डिस्गस्टिंग हुआ था तो भी क्या तुम मेरे साथ इतना ही अच्छा बिहेव करोगे? वांगजी स्माइल करता है और विंग के फोरहेड पर किस करता है। वांगजी कहता है कि चाहे जो हो जाए, मैं हमेशा तुम पर ट्रस्ट करूँगा और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा और मैं हमेशा अपना ये प्रॉमिस पूरा करूँगा। विंग कहता है कि अगर मैं क्लीन ना हूँ तो मैं डर्टी, और सिर्फ डर्टी ही नहीं बहुत ज़्यादा डर्टी हूँ तो। पर वांगजी के एक्सप्रेशन अभी भी चेंज नहीं हुए थे, वो अभी भी स्माइल कर रहा था। वांगजी कहता है कि मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगा, मेरे लिए तुम हमेशा मेरे गुड एंड ब्यूटीफुल पार्टनर हो, चाहे कुछ भी हो जाए उससे तुम्हारे हस्बैंड को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस हमेशा ये याद रखना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। विंग अपनी मॉम के बाद इतने अच्छे पर्सन से कभी नहीं मिला था। वो वांगजी को सब कुछ बताना चाहता था पर वो कुछ नहीं कह पाता और वांगजी को हक करके रोने लगता है। वांगजी को भी विंग का पेन फील हो रहा था, वो सच जानना चाहता था लेकिन वो इसके लिए विंग को फोर्स नहीं कर सकता था। वो तब तक वेट करेगा जब तक विंग खुद उसे सब कुछ सच ना बता दे। कुछ टाइम बाद विंग अपना फेस वॉश करने के लिए वॉशरूम जाता है और डोर लॉक कर लेता है और कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा डिस्गस्टिंग हूँ, मैं बहुत डर्टी हूँ, शायद अगर मैं ही बॉर्न नहीं हुआ होता तो मेरा बेबी सर्वाइव कर पाता, मेरी वजह से एक इनोसेंट चाइल्ड मर गया, मैं भी मरना डिजर्व करता हूँ क्योंकि मुझे बहुत हर्ट होता है, मैं बेटर फील करना चाहता हूँ, अब मैं इस पेन में और नहीं रह सकता। वो रोने लगता है। तभी उसे वॉशरूम में एक सर्जिकल ब्लेड दिखता है। विंग वो ले लेता है और स्माइल करता है। विंग कहता है कि एटलीस्ट मुझे इससे बेटर फील होगा और पेन नहीं होगा। फिर वो उस ब्लेड से अपने रिस्ट पर कट कर लेता है, उसके हाथ से ब्लड निकलने लगता है। विंग अपनी आंखें क्लोज कर लेता है, इससे उसे बेटर फील हो रहा था। उसकी आंखें हैवी हो रही थी, वो सोना चाहता था और फिर कभी उठना नहीं चाहता था। विंग फ्लोर पर गिर जाता है, पूरा फ्लोर ऑलरेडी ब्लड से कवर हो गया था। जब वांगजी को ब्लड की स्मेल आती है तो वो अलर्ट हो जाता है और वॉशरूम के पास जाता है, पर डोर अंदर से लॉक था। वांगजी कहता है कि विंग डोर ओपन करो। वांगजी की वॉइस से बॉडीगार्ड और बटलर भी अलर्ट हो जाते हैं और वो लोग भी रूम में बिना नॉक किए आ जाते हैं क्योंकि कुछ वीक से उनके बॉस बहुत ज़्यादा काम और चीयरफुल रहने लगे थे। वांगजी को वॉशरूम के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, इसीलिए वो डोर को किक मार के ओपन कर देता है। वांगजी अंदर जाकर फ्रीज हो जाता है जब वो अपनी वाइफ को फ्लोर पर ब्लड के बीच लेटे हुए देखता है। वांगजी तुरंत विंग को वॉशरूम से उठाकर लाता है और बेड पर लिटा देता है। वांगजी विंग को टाइटली हग कर लेता है। वो एक वर्ड भी नहीं बोल रहा था और ना ही उसकी आंखें ब्लिंक कर रही थीं। बटलर बॉडीगार्ड को इशारा करता है और कहता है, जल्दी डॉक्टर को कॉल करो, हमारे यंग मास्टर की वाइफ ठीक नहीं है।
डॉक्टर जब आता है तो वो वांगजी को देखता है जिसने अपनी वाइफ को बहुत टाइटली हक किया हुआ था। डॉक्टर कहता है कि यंग मास्टर, आपकी वाइफ इंजर्ड हैं, आप मुझे इन्हें देखने दीजिए और चेक करने दीजिए। वांगजी विंग को बेड पर लिटा देता है। डॉक्टर विंग को चेक करता है। उसकी ब्रेथ स्लो हो गई थी और उसके रिस्ट पर बहुत डीप कट लगा हुआ था। विंग को ब्लड की ज़रूरत थी, इसलिए डॉक्टर उसे ब्लड की बोतल चढ़ा देते हैं। इस सारे प्रोसेस के टाइम वांगजी ने एक वर्ड भी नहीं बोला था। उसका सारा टेंशन अपनी अनकॉन्शियस वाइफ विंग पर था। उसके बाद डॉक्टर चला जाता है। वो जाने से पहले वांगजी से कहता है कि अगर आपकी वाइफ कोई रिएक्शन करे तो वो वांगजी को इन्फॉर्म कर देगा कि उसे क्या करना चाहिए। वांगजी अभी भी बस विंग को ही देख रहा था, वो एक भी वर्ड नहीं बोल रहा था। बटलर को बहुत टेंशन हो रही थी कि उसके यंग मास्टर को क्या हुआ है। उसके बॉस ने इससे पहले कभी भी इस तरह रिएक्ट नहीं किया था। कुछ आवर्स बाद जब विंग अपनी आंखें खोलता है तो उसे अपने सामने वांगजी दिखता है, जो अपनी आंखें ब्लिंक किए बिना उसे ही देख रहा था। वो अपना रिस्ट देखता है जो ऑलरेडी बैंडेड था। विंग कहता है कि तुम्हें मुझे बचाने की क्या ज़रूरत थी, मैं ये डिज़र्व नहीं करता। उसकी आंखों में आंसू थे। विंग की आवाज़ सुनकर वांगजी अपने सेंसेस में आ जाता है। वो विंग के चिक को बहुत टाइटली पिंच करता है। विंग दर्द में चिल्लाता है। उसे ऐसा फील हो रहा था कि उसके स्किन से ब्लड निकलने लगेगा। वांगजी कहता है कि विंग, तुमने ऐसा क्यों किया? क्या तुम भी मुझे सबकी तरह अकेले छोड़ना चाहते हो? तुम्हें पता है मुझे कितनी चिंता हो रही थी जब मुझे ये लगा कि मैं तुम्हें खो दूंगा। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम्हें कोई बात अगर परेशान कर रही है तो तुम मुझे बता सकते हो। तुम कब तक अकेले हर्ट होते रहोगे? वांगजी की आंखें आंसुओं से ऑलरेडी कवर हो गई थी। वांगजी इससे पहले कभी नहीं रोआ था, पर जब उसे ऐसे लगा कि वो अपनी वाइफ को खो देगा तो वो खुद को रोने से नहीं रोक पाया। जब वांगजी ने एंगर में अपने फादर को भी मार दिया था, जब वो वांगजी को किसी और को हर्ट करने से रोक रहे थे, तब भी वांगजी की आंखों से एक भी आंसू नहीं निकला था। विंग कहता है कि वांगजी, I am sorry, पर मैं बहुत डिस्गस्टिंग पर्सन हूँ। मैं मरना ही डिज़र्व करता हूँ, मैं जीना डिज़र्व नहीं करता। वांगजी विंग को टाइटली हग कर लेता है। वांगजी कहता है कि विंग, तुम्हें हेल्प की ज़रूरत है, मुझे तुम्हारी हेल्प के लिए एक साइकोलॉजिस्ट को लाने दो। मुझे कभी नहीं पता था कि तुम खुद को इतने टाइम से हर्ट कर रहे हो। मैंने वो सारे इंजरीज देख ली हैं जो तुमने अपनी बॉडी पर किए हैं। मुझे तुम्हारी हेल्प करने दो। तुम्हें पता है आज तुम ऑलमोस्ट मरने ही वाले थे। तुम मुझे बता सकते हो कि तुम्हें क्या परेशान कर रहा है। मैं तुम्हारी बात सुनने को तैयार हूँ।
वांगजी को टाइटली हग किए हुए ही विंग कुछ टाइम बाद बोलना शुरू करता है। वो कांपते हुए धीरे धीरे सारी बातें वांगजी को बता देता है कि किस तरह उसके अंकल और स्टेप मदर ने उसके साथ मिसबिहेव किया था और उसके स्टेप मदर ने उसे रिकॉर्ड भी किया था। बाद में उसके अंकल ने उसके इनोसेंट सन को उसी के सामने मार दिया था। विंग ने ये सारी बातें कभी किसी को नहीं बताई थी, पर उसने आज अपना ये डार्क सीक्रेट अपने हस्बैंड को बता दिया। अब पता नहीं वांगजी कैसे रिएक्ट करेगा, कहीं वो उसे अपनी लाइफ से बाहर तो नहीं निकाल देगा। पर वांगजी कोई भी रिएक्ट नहीं करता। विंग वांगजी को और टाइटली हग कर लेता है। वो सोचता है कि अगर वांगजी की लाइफ में उसकी कोई जगह नहीं होगी तो वो अपने घर वापस नहीं जाएगा, बल्कि सब लोगों से दूर चला जाएगा और अपनी मदर को ज्वाइन कर लेगा, क्योंकि उसके पास जिंदा रहने की और कोई वजह नहीं है। विंग कहता है कि आई अंडरस्टैंड, तुम्हें मुझे यहाँ से जाने के लिए कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ से खुद चला जाऊँगा। विंग की आंखों से आंसू आ रहे थे क्योंकि कहीं ना कहीं वो वांगजी को पसंद करने लगा था और उसके साथ रहना चाहता था। पर तभी रूम की वॉल क्रैक होने लगती है। पूरा हाउस हिल रहा था। ऐसा लग रहा था कि कोई अर्थक्वेक आया हो, पर विंग जानता था कि ये क्या हो रहा है। वांगजी कहता है कि मैं उन सभी को मार दूंगा जिन्होंने मेरी वाइफ को हर्ट किया है, जिन्होंने मेरी वाइफ की लाइफ को मिसरेबल बना दिया है, मैं उन्हें मारने जा रहा हूँ। वांगजी की बातें सुनकर विंग को रियलाइज़ होता है कि उसका हस्बैंड उसे अपनी लाइफ से निकालना नहीं चाहता, बल्कि उसके लिए जस्टिस चाहता है। पर वांगजी के इस रिएक्शन की वजह से घर के सारे बॉडीगार्ड और बटलर हर्ट हो रहे थे, क्योंकि उनके चिल्लाने की आवाज़ विंग को आ रही थी। वो वांगजी को होश में लाने की कोशिश करता है और कहता है कि वांगजी वो कब तुम इनोसेंट पर्सन को हर्ट कर रहे हो, पर वांगजी होश में नहीं आ रहा था। अब विंग के पास बस एक ही ऑप्शन था, वो लोगों को हर्ट होते हुए नहीं देख सकता था क्योंकि ये सब उसी की वजह से हो रहा था। विंग अपने हाथ को वांगजी के नेक के अराउंड रैप कर लेता है और वो वांगजी को किस करता है। इस एक्शन से वांगजी अपने कॉन्शियस माइंड में वापस आ जाता है और वो विंग को किस करने लगता है। वांगजी ने विंग के रिस्ट को बहुत टाइटली पकड़ लिया था। विंग के बैंडेज में से ब्लड निकलने लगा था और उसे बहुत पेन हो रहा था। उसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। जब वांगजी विंग की आंखों में आंसू देखता है तो वो स्टॉप हो जाता है और इमीडिएटली पीछे आ जाता है। विंग की आंखों में आंसू देखकर उसे बहुत गिल्टी फील हो रहा था। वो कहता है कि I am sorry, मेरा ऐसा कोई भी मतलब नहीं था, मेरी वाइफ प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, ये मेरी गलती है। विंग स्माइल करता है और वांगजी के फेस को टच करता है।
विंग कहता है कि इट्स ओके, ये तुम्हारी गलती नहीं है, आई अंडरस्टैंड, तुम खुद को कंट्रोल नहीं कर पाए, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ और इस बात को हमेशा याद रखना। वांगजी कहता है कि मुझे डर लगता है अगर मैं कभी तुम्हें पहचान नहीं पाया और तुम्हें हर्ट कर दिया फिर। विंग उसे चुप करा देता है और कहता है कि मेरा बैंडेज चेंज करने में मेरी हेल्प करो, मुझे हर्ट हो रहा है। वांगजी विंग को देखकर स्माइल करता है और सोचता है कि उसे ये एंजल कैसे मिल गया, पर ये एंजल सिर्फ उसी का है। विंग का बैंडेज चेंज करने के बाद वांगजी देखता है कि उसका पूरा हाउस टूट गया था। वांगजी कहता है कि वाइफी, मैं सारे बॉडीगार्ड को इंस्ट्रक्ट कर देता हूँ कि जितनी भी नेसेसरी चीज़ें हैं वो यहाँ से ले लें और जितने भी इंजर्ड वर्कर हैं उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कर दें। कुछ दिनों के लिए अपने दूसरे घर पर जा रहे हैं, जब इस घर का रेनोवेशन हो जाएगा तब हम लोग यहाँ वापस आ जाएंगे। वांगजी के वहाँ से जाने के बाद विंग कहता है कि सच बताने के बाद मुझे बहुत रिलीफ फील हो रहा है और वांगजी ने ये सच जानकर भी मुझे अपनी लाइफ से बाहर नहीं निकाला, वो सच में मेरा अदर हाफ है। उसके बारे में सोच सोच कर मेरी हार्ट बीट बहुत फास्ट हो जा रही है। विंग के ईयर्स और नेक पूरे रेड हो गए थे। उसे ये सोचकर बहुत एम्बेरसमेंट हो रही थी कि उसने अभी एक मिनट पहले क्या किया था। कुछ टाइम बाद वांगजी आता है और विंग को ब्राइडल स्टाइल में कैरी करके वहाँ से बाहर ले जाता है। पर झान क्लान में मैडम झान को इस बात पर बिलीव नहीं हो रहा था कि उनकी डॉटर की डेथ हो चुकी है। वो ये बात सोच सोच कर पागल हुए जा रही थी कि उनके एक सन की लाइफ डेंजर में है और उनकी एक डॉटर की ऑलरेडी डेथ हो चुकी है। मैडम जान चिल्लाते हुए कहती हैं कि विंग यू बास्टर्ड, तुम्हारी वजह से ही ये सब हुआ है। मैं तुम्हें कर्ज देती हूँ कि तुम कभी भी अपनी लाइफ में पीसफुल नहीं रहोगे। और वो रोने लगती हैं। मिस्टर जियांग पूरे टाइम शांत खड़े हुए थे क्योंकि उनके दिमाग में बार बार वांगजी की ही बातें रिपीट हो रही थीं। जब मैडम जान की मदर इन लॉ को इस बारे में पता चलता है तो वो भी तुरंत वहाँ पे आ जाती हैं। विंग की ग्रैंड मदर कहती हैं कि मैंने तुम लोगों से कई बार कहा था कि मेरी परमिशन के बिना कुछ मत करना, पर तुम लोगों ने मेरी बात नहीं मानी, देखो अब क्या हो गया। मैडम जान कहती हैं कि मुझे आपकी प्लानिंग से कोई मतलब नहीं है और ना ही मुझे आपकी बात सुननी है, मैं बस उस बास्टर्ड चाइल्ड और उस हार्टलेस मैन को मारना चाहती हूँ। विंग की ग्रैंड मदर उन्हें स्टूपिड कहती हैं और वहाँ से चली जाती हैं क्योंकि उनके पास इन जैसे स्टूपिड लोगों से डील करने के लिए टाइम नहीं था। तो फ्रेंड्स, इस स्टोरी के नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलते हैं बहुत जल्द। एंड गाइस, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप लोग वैम्पायर wangxian के लिए तो यार बिल्कुल भी इंटरेस्टेड ही नहीं हो, क्योंकि गाइस यार मतलब <laughs> मेरे सब्सक्राइबर बिल्कुल भी बढ़ ही नहीं रहे हैं। एंड गाइस, मैंने कहा है कि मैं थ्री के के बाद ही शेयर करूँगी, तो गाइस उससे पहले तो मैं वैम्पायर wangxian शेयर नहीं कर सकती। बट मैंने अभी एक और फैनफिक लिखा है जिसमें हमारा जो वांगजी होता है वो एशियन टाइम का होता है एंड विंग फ्यूचर से टाइम ट्रैवलिंग करके एशियन टाइम में पहुंच जाता है। तो गाइस ये सब तो हमें पहले से ही पता है कि हमारा विंग कितना ज़्यादा नॉटी है और वो वांगजी को कितना परेशान करता है। एंड गाइस बट क्या होगा अगर हमारा विंग जो कि फ्यूचर से है एंड cultivation वगैरह से रिलेटेड उसको कोई नॉलेज नहीं है और वो पास्ट में पहुंच जाता है तो वो वांगजी को कितना परेशान करेगा। तो अगर आप इस स्टोरी में इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं ये स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी Angel in love के बाद। एंड गाइस जब मेरे थ्री के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद मैं आप लोगों के साथ वैम्पायर wangxian शेयर करूँगी। तो जल्द से जल्द थ्री के सब्सक्राइबर कंप्लीट कीजिए एंड वैम्पायर wangxian एंजॉय कीजिए। और गाइस अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like this video. Bye bye.